सो हेलो एवरीवन, हमने अभी तक कीप क्वाइट जो class 12th की पोयम है उसको डिस्कस कर लिया है, line by line summary uploaded है क्लास, जाके देखिए। और इस सेशन पे हम लोग करेंगे एमसीक्यू सॉल्व, ठीक है। स्टार्ट करते हैं सेशन को without waste of any time. Dear student, ये class 12th की पोयम है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लास 9 टू 12 मैं पूरे आपके टॉपिक्स को अपलोड कर रहा हूँ लाइन बाय लाइन, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर जल्दी से आप लोग दीजिए।
गाड़ी अंदर रखी है, थोड़ा अंदर तक आ जाओ, गाड़ी अंदर रखी है। आ जाते हैं, क्लास में ले रहा था, दस मिनट में क्लास हो जाएगी मेरी, फिर मैं आ जाऊँगा।
सो डियर स्टूडेंट्स, इसका आंसर आप लोग ने जो दिया है मुझे, uh, वो मैं देख लेता हूँ। आप लोग का जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है कुछ का ए, कुछ का डी, ठीक है। तो इसका आंसर तो देखिए, what does the title of the poem suggest, ठीक है। पोएम जो टाइटल का, uh, मतलब जो पोएम है इसका, इसका टाइटल क्या रखना चाहिए था, ऐसा कुछ आ रहा है इसमें, ठीक है। तो आप लोग जो आंसर दे रहे हैं, कुछ लोग इसका आंसर दे रहे हैं डी और कुछ लोग दे रहे हैं सी, कुछ लोग दे रहे हैं ए। तो मैं आप लोग को बता दूं इसका आंसर डी बिल्कुल सही है, maintain silence is the right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 का मेंटेन साइलेंस, ठीक है। पोएट भी तो बोल रहे हैं बार बार keep quiet keep quiet, inactive होने की बात नहीं कर रहे, ठीक है। What does the poet speak about, poet किस बारे में बात कर रहे हैं? The necessity of, uh, necessity to be happy, the necessity to, uh, intro, introspect, in, uh, understand and have feeling of, uh, brotherhood, the necessity to work quietly, none. जल्दी से बताइए आंसर क्वेश्चन नंबर 2 का, किस चीज में बात कर रहे हैं पोएट हमारे? शांति, सौहार्द, प्यार, इसकी बात कर रहे हैं देवी सज्जनों। और आप लोग जो आंसर दे रहे हैं, कुछ लोग सी दे रहे हैं, कुछ लोग बी दे रहे हैं, कुछ लोग भी भी दे रहे हैं। वाह, ये भी अच्छा बात है। चलिए, मेरे, मेरे हिसाब से आप लोग का जो आंसर है वो बिल्कुल, अ, बी जिसने लगाया वो सही है। The necessity to introspect, understand and have feeling of brotherhood, ठीक है, is the right answer. Brotherhood है ना, प्यार मोहब्बत फैलाना है अपन को। क्वेश्चन नंबर 3 क्या लिखा है? What does, uh, counting up to 12 signify and how will it help. ये आंसर आपको देना है। 12 तक जो काउंट करने के लिए बोल रहे हैं वो किस तरह से क्या करेगा, हेल्प करेगा, ये आपको बताना है यहाँ पे।
अब थोड़ा ज्यादा परफेक्टली दिखेगा आप लोगों को।
सो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर जो आप लोग दे रहे हैं, it will help to create peace and harmony, ठीक है, ये बोला जा रहा है, क्या बोला जा रहा है, या ऑल, तो बिल्कुल सही है। आवर ऑफ द डे भी बोला जा रहा है, मंथ ऑफ द ईयर भी बोला जा रहा है। मैंने आपको शुरू में ही बताया था, पहली लाइन जो बोलता है, अ, काउंट ऑफ ट्वेल्व, तो वो डे के बारे में बोलता है कि डे के जो बारह आवर्स हैं उसको काउंट करते हैं, या मंथ के जो बारह महीने हैं उसको काउंट करते हैं, ये पूरा काउंट होगा, साथ में पीस और हार्मनी की भी बात होगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इसमें फोर्टीन आप लोग मुझे बता, फोर बता दीजिए, what is poet pen name, जो पोएट का नाम है वो क्या है वो आप मुझे बता दीजिए, पोएट पेन नेम। तो फोर का आंसर मैं आप लोग को बता देता हूँ, फोर का आंसर होगा डी, पैब्लो नेरूबा, नेरुडा, ठीक है। Question number four. Question number five का आंसर मैं आप लोग को, आप लोग मुझे बता दीजिए क्या होगा। What does the style of the poem symbolize that the poet used to write with? मतलब क्या सिंबलाइज करके पोएट लिखी गई है, ये आपसे पूछा जा रहा है। सो डियर स्टूडेंट, इसका जो आंसर है क्वेश्चन नंबर फाइव का, वो डिजायर होगा, हैप्पीनेस होगा, होप होगा या डिजायर एंड होप होगा। तो मैं क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर बता दूं आप लोग को, डी होगा, डिजायर एंड होप, ठीक है। डिजायर भी है, एक तरह की इच्छा भी है शांति कायम करने की, और आशा भी है कि आप लोग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे question number five is the right answer, five का D is the right answer. Question number six है, इसका आंसर मैंने आपको पहले ही क्वेश्चन पूछा था कि what is the original language of the poem, poem जो है किस लैंग्वेज में लिखी गई है ओरिजिनली, वो आपको मुझे बताना है। और आप लोग ने मुझे लगता है बता भी दिया होगा, क्योंकि आप लोग इस चक्कर में ना इसमें बहुत माहिर हैं, ये सब बताने में आप लोग बहुत ज़्यादा माहिर हैं, और आप लोग ने बता भी दिया, जैसा कि मैंने कहा आप लोग सब बोल रहे हैं D D D D D D D, और D is the right answer. D है स्पेनिश लैंग्वेज में लिखा गया है, फ्रेंच में नहीं लिखा गया अनुराग जी ना, बी नहीं, डी, डी स्पेनिश, ठीक है, स्पेनिश। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven जो है वो क्या है देखते हैं, और थोड़ा सा इसको मैं कर लेता हूँ छोटा तो आप लोग को दिखेगा बड़ा बड़ा। देखिए, what is the essence of message of the poem, ठीक है, इस जो पोएम में जो पोएट क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या खुशबू फैलाना चाहते हैं, आप लोग मुझे बताइए, क्या आप लोग को समझाना चाहते हैं वो, ये बताइए। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर जल्दी से बताइए।
Introspection and uh, retrospection to be more peacefully and be in harmony, to prosper, to be happier, to reach out more people. बताइए क्या होगा इसका आंसर? क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर। सो डियर स्टूडेंट्स, आप लोग जो आंसर दे रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेवन का वो लगभग सही भी जा रहा है और कुछ लोगों का गलत भी जा रहा है। मैं आप लोग को बता दूं A is the right answer, बिल्कुल सेवन का introspection and retrospection to be more peacefully and be a harmony. ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट में चलते हैं। What does the poet feel is needed to be at peace? ठीक है, मतलब नीड, हमें शांति से रहने की क्या आवश्यकता है, पोएट ऐसा क्यों फील कर रहे हैं? Meet with people, talking with people, interaction with the people, soul searching. क्यों आवश्यकता है हमको इस तरह से रहने की, शांतिपूर्वक रहने की क्या आवश्यकता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर एट। अनुराग जी बोल रहे हैं डी होगा, पारिश जी बोल रहे हैं ए होगा, नेहा जी बोल रही हैं ए होगा। जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए आप लोग। हम्म, सीताराम चरण रति मोरे, अनुदिन बढ़ई अनुग्रह तोरे। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर होगा डी। डी मतलब सोल सर्चिंग। ठीक है, पोएट इसलिए बोलते हैं शांति से आप रहिए, क्योंकि अगर आप शांति से रहेंगे तो जो कुछ आप सोचना चाहेंगे वो सोच सकते हैं ओरिजिनलिटी में, नहीं तो आप तो यही है जीवन की कमाओ खाओ उड़ाओ, ठीक है, फिर कमाओ फिर कमाओ फिर गबाओ फिर उड़ाओ, ठीक है, यही चीज है। तो पोएट बोलते हैं थोड़ा सा सर्च करो यार, थोड़ा सा अपनी सोल को सोचो कि तुम्हारी सोल क्या चाहती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, according to the poet what creates barrier? कौन बैरियर क्रिएट कर रहा है? ठीक है, interaction, reaction, fighting, language. Poet ने यहाँ पे बात बताई है कि कौन बैरियर्स हम लोग के बीच में क्रिएट कर रहा है, कौन युद्ध करवा रहा है, ये पोएट बता रहे हैं, तो वो कौन है बताइए आप लोग आंसर। तो yes, D is the right answer. D मतलब लैंग्वेज, वहां पे पोएट बोलते हैं जो लैंग्वेज है ना वो जो क्रिएट करा रही है, क्या हमारा डिस्टरबेंस जो क्रिएट करा रही है वो कौन है, लैंग्वेज है। Why does the poet ask people not to speak? जो हमारे पोएट है वो क्यों चाहते हैं, क्यों कहते हैं कि जो पीपल हैं, जो लोग हैं वो बोले नहीं, क्यों ऐसा कहते हैं? बिकॉज इट क्रिएट नॉइज, क्योंकि इससे हल्ला होता है, इससे हल्ला नहीं होता है। इट मेक थिंग अनप्लीजेंट, इससे चीजें बेकार हो जाती हैं, और इससे चूंकि बैरियर क्रिएट्स हो जाते हैं, ऑब्स्टिकल हो जाते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती हैं लोगों के बीच में। तो क्या ऐसा है? तो बताइए।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर डी, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए, तो आप लोग का जो आंसर है क्वेश्चन नंबर टेन का D is the right answer, ठीक है। तो चलिए डी का आंसर, टेन का आंसर डी होगा, बिल्कुल सही है। अगर आप लोग भी देवी सज्जनों हमसे जुड़ना चाहते हैं, REWA INSTITUTE से जुड़ना चाहते हैं, तो इस नंबर पे आप मुझसे कॉल पे बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, ठीक है। और REWA INSTITUTE app आप लोग डाउनलोड करके टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, ठीक है, फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेंगे, ठीक है। अब मैं आप लोग को बता दूं कि REWA INSTITUTE आप लोग के लिए जो टेस्ट सीरीज लाया है उसमें आपको 6000 क्वेश्चन मिलेंगे, लाजवाब शानदार क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। 6000 क्वेश्चन अगर आपने सॉल्व कर लिए तो इसका मतलब आपकी जो तैयारी है वो कंप्लीट हो गई, ठीक है, 100% कंप्लीट हुई। और उसके बाद अगर आपने पेपर दिया तो निश्चित तौर पे आपके जितने मार्क्स विदाउट टेस्ट सीरीज आ रहे हैं उससे ज्यादा, कम से कम 20 मार्क्स ज्यादा आएंगे, ये इस बात की गारंटी है, ठीक है, टेस्ट सीरीज में। क्यों? क्योंकि इसको लगभग 2 से 3 सोर्सों से इकट्ठा किया गया है क्वेश्चन को, इसके बाद क्वेश्चन बचने के चांसेस कम हैं, ठीक है। तो मेरा प्रयास जितना है मैंने किया है, ज्वाइन करेंगे निश्चित तौर पे आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पे। Thank you for watching dear students, thank you, good night all of you, good night. आज की क्लास यहीं पे समाप्त हुई, मिलते हैं नेक्स्ट डे, थैंक यू।